Hello everybody, welcome to Quant Study. I am Mujasim Akhtar, आपके लिए आज CHEMISTRY PART 1 लेके आया हूँ JKSSB CLASS IV के लिए, जो कि एक जनरल साइंस का पार्ट है। ठीक है, तो यहाँ पर मैं आप, आपको आज elements, compounds, mixtures, atoms, molecules, neutron, electron, proton, isotopes, isobars, isotones, acids और बेसिस के बारे में बताऊंगा। और एंड पे मैंने चार क्वेश्चन का क्विज भी रखा हुआ है, जिसके आंसर्स, चार क्वेश्चंस के आंसर्स आपको कमेंट बॉक्स में करने होंगे, जो आपको इसी वीडियो में मिल जाएंगे अगर आप वीडियो को पूरे ध्यान से देखेंगे। और ये जो वीडियो है मैंने सिंपल लैंग्वेज में बनाया है, आई I mean mean, मैंने ये नोट्स जो हैं बहुत ही अपनी लैंग्वेज में, सिंपल लैंग्वेज में बनाए हैं, तो आपको सारा समझ आएगा अगर आप अच्छे से देखेंगे। तो हम स्टार्ट करते हैं। अच्छा, एलिमेंट क्या होता है? एलिमेंट को हम इस तरह से डिफाइन कर सकते हैं कि कोई भी सिमिलर टाइप्स ऑफ एटम्स जो होते हैं, एटम्स होने, एटम्स होंगे लेकिन सिमिलर टाइप्स के होंगे। ठीक है, पूरे सिमिलर टाइप्स के जो उनकी, उनमें प्रॉपर्टीज़ होंगी वो सारी सिमिलर होंगी। उनसे जो मतलब एक सब्सटेंस बनता है उसी को हम क्या कहते हैं, एलिमेंट कहते हैं। अब एक चीज़ याद रखनी है यहाँ पर, इसको हम दो या दो से ज़्यादा फॉर्म्स में नहीं बना सकते। किसको? एलिमेंट को हम दो या दो से ज़्यादा फॉर्म फॉर्म में नहीं बना सकते किसी भी फिजिकल या केमिकल मेथड की वजह से, मतलब ऐसा नहीं हो सकता। ठीक है, तो आपको याद रखना है पहले, element may be defined as the substance which is made by similar types of atoms. आपको मैं ये याद करवा रहा हूँ। ठीक है, atom may be defined as the substance which is made by similar types of atoms. जो सिमिलर टाइप्स ऑफ एटम से बना होता है, सेम काइंड ऑफ एटम्स होने चाहिए, उनसे जो बना होता है उसको हम क्या कहते हैं, एलिमेंट कहते हैं। क्या कहते हैं उसको? हम एलिमेंट कहते हैं, जो सेम टाइप ऑफ एटम से बने होते हैं। अब फॉर एग्जांपल आप देख सकते हैं हाइड्रोजन, हीलियम, लिथियम। अभी आपको मैं पीरियोडिक टेबल भी दिखाऊंगा। यहाँ पे देखिए, यहाँ पर जो है ये पीरियोडिक टेबल है। यहाँ पर एक चीज़ आप, आपको खाली ये समझना है कि ग्रुप्स, पीरियोडिक टेबल को दो मतलब इनमें डिवाइड किया गया है, एक ग्रुप्स में और एक पीरियड्स में। ये वाला जो पार्ट है ना, ये वाला नीचे के लिए, यहाँ पर देख सकते हैं वन, ये आप समझ सकते हैं कि ये पीरियड, ये ग्रुप वन में आता है, ग्रुप वन में आता है, सॉरी, ये किस में आता है, ग्रुप वन में, जितने भी यहाँ से एलिमेंट्स आपके हैं। ठीक है, जैसे ये हाइड्रोजन आ गया, लिथियम आ गया, यहाँ से नीचे के लिए जितना भी है ये किस में आते हैं, ग्रुप वन में। तो ग्रुप्स और पीरियड्स, अब पीरियड किस तरह से आता है, इस तरह से, पीरियड वन में पीरियड टू के एलिमेंट्स, पीरियड थ्री के elements, period four, period five, period six, period seven, इसी तरह से जो है इनको क्या कहते हैं हम, पीरियड्स। ठीक है, अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से वो देखते हैं। अब पीरियोडिक टेबल में से एटॉमिक नंबर पूछा जा सकता है, ठीक है। तो एटॉमिक नंबर समझते हैं। देखो हाइड्रोजन का क्या है, वन। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपको पूरा यहाँ तक समझने हैं या फिर याद करने हैं, याद तो यहीं तक करने हैं, ट्वेंटी तक आप याद कर लेना, ठीक है। इट इज़ हाईली रिकमेंडेड कि ट्वेंटी तक याद होने ही चाहिए। बाकी अगर आपको खुद से बाकी भी आते हैं तो that is a very good thing, but examination of examination point of view से मैं बता रहा हूँ कि ट्वेंटी तक एटलीस्ट होने चाहिए याद। तो हाइड्रोजन का क्या है, one, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, ठीक है। इसी तरह से जो है ये कंजिक्यूटिवली चलते रहते हैं, ठीक है। अब कंपाउंड क्या होता है, कंपाउंड अभी हमने एलिमेंट पढ़ा था, तो कंपाउंड क्या होता है, उसी का जो है बना हुआ, लेकिन इसमें क्या होता है, ये एक फिक्स्ड प्रोपोर्शन होता है। कंपाउंड क्या होता है, मान लीजिए ये दो एलिमेंट्स हैं, ठीक है, मान लीजिए ये दो एलिमेंट्स हैं, इनको जब हम कंबाइन करते हैं एक फिक्स्ड प्रोपोर्शन से, किसके प्रोपोर्शन, वेट जो है इनका फिक्स्ड होना चाहिए, मतलब, और ये जो हैं ये इनको जो है इजीली हम डिकम्पोज, हमने एलिमेंट्स में पढ़ा था कि मैंने आपको बताया कि एलिमेंट्स को हम डिकम्पोज नहीं कर सकते किसी और फॉर्म में, मतलब कोई भी फिजिकल या केमिकल मेथड यूज़ करके, लेकिन यहाँ पर हम इसको जो है डिकम्पोज कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं, ठीक है। अब जो प्रॉपर्टीज़ होती हैं कंपाउंड की, ठीक है, जो कंपाउंड की जो खासियत होती है, कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, वो जो है वो टोटली डिफरेंट होते हैं एलिमेंट्स की प्रॉपर्टीज़ से, ठीक है। अब मान लीजिए कि आपको अगर और अच्छे से समझना है, जैसे कि मान लीजिए Na plus C L क्या बनाता है, एन ए सी एल, ठीक है, सोडियम क्लोरीन क्या बनाता है, सोडियम क्लोराइड। अब ये तो सोडियम क्लोराइड बन गया हमारे पास कंपाउंड। अब इनकी मैं ये कह रहा हूँ कि इसकी प्रॉपर्टी, जैसे इसकी प्रॉपर्टी और इसकी प्रॉपर्टी, मतलब Na और NaCl की प्रॉपर्टी मैच नहीं करती बिल्कुल भी, ठीक है। NaCl की प्रॉपर्टी और Na की प्रॉपर्टी या Cl की प्रॉपर्टी और NaCl की प्रॉपर्टी बिल्कुल मैच नहीं करती। तो क्या आपको समझ में आ रहा है? यू प्लीज़ कमेंट डाउन कि आपको समझ में आ रहा है कि नहीं। अच्छा, अब पढ़ते हैं मिक्सचर। मिक्सचर क्या होता है, यहाँ पर भी दो या दो से ज़्यादा एलिमेंट्स या कंपाउंड्स मिलते हैं, लेकिन इसमें क्या होता है, कंपाउंड्स में हमने पढ़ा था अभी, इसमें क्या होता है, एक फिक्स्ड प्रोपोर्शन होता है वेट का, ठीक है। कंपाउंड्स में क्या होता है, एक फिक्स्ड प्रोपोर्शन होता है वेट का। लेकिन यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर कोई भी फिक्स्ड प्रोपोर्शन नहीं होता है। यहाँ पर किसी भी प्रोपोर्शन में जो है वो हो सकते हैं, ठीक है। एलिमेंट्स या कंपाउंड्स किसी भी प्रोपोर्शन में हो सकते हैं to form a mixture. Mixture बनाने के लिए जो है एलिमेंट्स या कंपाउंड्स किसी भी प्रोपोर्शन में हो सकते हैं, इतना आपको याद रखना है। और कंपोनेंट्स जो है मिक्सचर के, वो भी किसी भी फिजिकल मीन्स से हम उनको अलग कर सकते हैं, ठीक है, सेपरेट कर सकते हैं। उनके अंदर जो कंपोनेंट्स हैं, जैसे कंपाउंड्स ही होते हैं और एलिमेंट्स ही होते हैं, वही तो उसके कंपोनेंट्स हो गए ना, उनको हम अलग कर सकते हैं। तो जैसे कि फिल्ट्रेशन से हम उनको अलग कर सकते हैं, सब्लिमेशन से अलग कर सकते हैं, डिस्टिलेशन से अलग कर सकते हैं। तो मिक्सचर यही होता है, ठीक है। अब क्या है, अब हमारे पास है एटॉमिक स्ट्रक्चर। एटॉमिक स्ट्रक्चर मतलब यही कि एटम क्या होता है, एटम होता है स्मॉलेस्ट पार्ट जो कि पार्ट लेता है केमिकल रिएक्शन में। अब केमिकल रिएक्शन में कैसे पार्ट लेता है, जैसे मैं आपको बताया था, एटम क्या है, एलिमेंट बनाता है, ठीक है। एटम क्या है, एलिमेंट बनाता है। और एलिमेंट्स क्या बनाते हैं, एलिमेंट्स कंपाउंड्स बनाते हैं, ठीक है। और मिक्सचर किससे बनता है, वो भी एलिमेंट्स से बनता है, लेकिन ये किसी भी प्रोपोर्शन में हो सकता है और कंपाउंड से भी जो है मिक्सचर बनता है, ठीक है। तो ये बात है। लेकिन इसका याद रखना है, एटम, एटम जो है ये फ्रीली एग्जिस्ट नहीं करता है नेचर में, बहुत पहले से पढ़ते आ रहे हैं। एटम जो है ये freely exist, it does not exist freely in nature, and molecule exists freely in nature, ठीक है। Molecule is also the smallest particle, ठीक है, लेकिन ये फ्रीली एग्जिस्ट करता है नेचर में। ओके, यहाँ पर दोबारा से ये आ गया है पीडीएफ में भी, शायद पीपीटी में भी, ठीक है। यहाँ पर देखते हैं मॉलिक्यूल, मॉलिक्यूल नहीं इलेक्ट्रॉन। अब इलेक्ट्रॉन क्या होता है, ये भी, ये क्या है, ये एक फंडामेंटल पार्टिकल है। किसका, इलेक्ट्रॉन क्या है, फंडामेंटल पार्टिकल है। किसका फंडामेंटल पार्टिकल है ये, इलेक्ट्रॉन एटम का जो है फंडामेंटल पार्टिकल है। किसका, एटम का फंडामेंटल पार्टिकल है, जो क्या करता है, नेगेटिव चार्ज होता है इसमें। इलेक्ट्रॉन में क्या होता है, नेगेटिव चार्ज। याद रखने वाली बात यही है कि इसमें कौन सा चार्ज होता है, नेगेटिव चार्ज। और ये किसका जो है ये फंडामेंटल पार्टिकल है, ये एटम का फंडामेंटल पार्टिकल होता है इलेक्ट्रॉन। और चार्ज कौन सा होता है इसमें, नेगेटिव चार्ज। चार्ज कौन सा होता है इसमें, नेगेटिव चार्ज। इलेक्ट्रॉन में कौन सा चार्ज होता है, नेगेटिव चार्ज। और इसको डिस्कवर किसने किया था, it was discovered by J J Thomson. तो electron was discovered by J J Thomson, electron was discovered by J J Thomson.
ठीक है। नेक्स्ट, प्रोटॉन। प्रोटॉन भी फंडामेंटल पार्टिकल है, ठीक है, वो भी एटम का ही फंडामेंटल पार्टिकल है, लेकिन इसमें क्या होता है, मैंने ये शॉर्ट नोट्स बना दिए हैं इसलिए ताकि आपको ज़्यादा ना लगे, ठीक है। पार्ट ये भी एटम का ही है, फंडामेंटल पार्टिकल, ठीक है, लेकिन इसमें जो है पॉजिटिव चार्ज, जैसे हमने इलेक्ट्रॉन में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन में नेगेटिव होता है और इसमें क्या होता है, इसमें पॉजिटिव होता है। किसमें? प्रोटॉन में पॉजिटिव चार्ज होता है, प्रोटॉन में होता है पॉजिटिव चार्ज। और इसको डिस्कवर किसने किया था? रुदरफोर्ड एंड गोल्डस्टीन ने। कब किया था? 1886 में। प्रोटॉन को, प्रोटॉन में कौन सा चार्ज होता है? पॉजिटिव चार्ज। और डिस्कवर किसने किया था? रुदरफोर्ड एंड गोल्डस्टीन ने। कब किया था? 1886 में। नेक्स्ट है न्यूट्रॉन। न्यूट्रॉन क्या होता है? इसमें कोई चार्ज ही नहीं होता है, मतलब ये न्यूट्रल होता है। आप न्यू न्यू इसी से समझ सकते हैं, न्यूट्रॉन वर्ड से ही समझ सकते हैं कि इसमें न्यूट्रल चार्ज होता है, मतलब इसमें कोई चार्ज नहीं होता है, ठीक है। तो न्यूट्रॉन में नो चार्ज। तो डिस्कवर किसने किया था? चैडविक ने। कब किया था? 1932 में। न्यूट्रॉन में no charge, it was discovered by Chadwick and when was it discovered? It was discovered in 1932। Isotopes, isotopes are the atoms of the same element. वो सिमिलर एलिमेंट के जो हैं एटम्स हैं, लेकिन, लेकिन इनमें क्या होता है, डिफरेंट मास नंबर होता है। मास नंबर जो होता है एटम्स में, इसमें आइसोटोप्स में डिफरेंट होता है, ठीक है। The atoms of the same element having different mass numbers, same element के एटम्स जिनका डिफरेंट मास नंबर है, ठीक है। उसके बाद आइसोबार्स क्या होता है? एलिमेंट्स जिनमें सेम एटॉमिक, एटॉमिक मास होता है बट उनमें डिफरेंट एटॉमिक नंबर्स होते हैं, ये याद रखना है। आइसोबार्स क्या होते हैं? Same atomic number but different atomic, sorry same atomic mass but different atomic number. Elements, वो एलिमेंट्स जिनमें एटॉमिक मास जो है सेम होता है और डिफरेंट एटॉमिक नंबर होता है, उनको हम आइसोबार्स कहते हैं। एक बार फिर से बोलता हूँ, आइसोबार्स वो होते हैं जिनमें सेम एटॉमिक मास होता है बट डिफरेंट एटॉमिक नंबर होता है, ठीक है। अब आइसोटोन्स वो होते हैं जिनमें सेम नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स होते हैं, ठीक है, न्यूट्रॉन्स, ठीक है, न्यूट्रॉन्स आपको पता चला ना, जिनमें कोई चार्ज नहीं होता है, ठीक है। तो वो उनमें सेम नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स जो होते हैं, जिनमें होते हैं, उनको हम क्या कहते हैं, उनको हम आइसोटोन्स कहते हैं, ठीक है। ओके, अब पढ़ते हैं हम थोड़ा सा एसिड्स और बेसिस के बारे में। अब एसिड क्या होता है, ये बेस के साथ रिएक्ट होता है to form what, to form salt, ठीक है। Acid is a compound that can react with base to form salt.
In water solution acid taste sour, turns blue litmus paper red. जो ब्लू लिटमस पेपर जो ब्लू लिटमस पेपर होता है उसको रेड में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है। लिटमस पेपर तो आपको पता ही होगा ना कि लिटमस पेपर होता क्या है, ठीक है, आपने देखा भी होगा लेबोरेटरीज में, ठीक है। अब वाटर सोल्यूशन में जो एसिड होता है वो कैसा टेस्ट करता है, सोर, ठीक है, खट्टा, सोर मतलब, ठीक है, एसिड जो है सोर होता है किसमें, वाटर सोल्यूशन में। उसके बाद अभी हम कुछ इंपॉर्टेंट एसिड्स पढ़ेंगे और उनके रिसोर्सेज जो कि आपको याद रखनी है, ठीक है। अब सिट्रिक एसिड में क्या क्या होता है, सॉरी लेमन्स और ऑरेंजेस में क्या होता है, कौन सा एसिड प्रेजेंट होता है, सिट्रिक एसिड। मिल्क में कौन सा एसिड, लैक्टिक एसिड। ग्रेप्स में टार्टरिक एसिड, विनेगर में एसिटिक एसिड, टोमेटो में ऑक्सैलिक एसिड, एंट्स में फॉर्मिक एसिड, ठीक है। तो लेमन्स और ऑरेंजेस में सिट्रिक एसिड, मिल्क में लैक्टिक एसिड, ग्रेप्स में टार्टरिक एसिड, विनेगर में एसिटिक एसिड, टोमेटो में ऑक्सैलिक एसिड, एंट्स में फॉर्मिक एसिड, ठीक है। अभी बेसिस क्या होता है, ऐसे कंपाउंड जो सॉल्ट भी देते हैं और वाटर भी देते हैं, किसके साथ रिएक्ट करते हैं, एसिड के साथ, ठीक है, एसिड के साथ रिएक्ट करते हैं। और टेस्ट में कैसे होते हैं, बिटर कैसे होते हैं टेस्ट में, बेसिस कैसे होते हैं, टेट सॉरी टेस्ट में कैसे होते हैं, बिटर होते हैं बेसिस, ठीक है, बेसिस बिटर, एसिड्स सोर। अब आप यहाँ पर B for bases, B for bitter, ठीक है, बेस से बी से ही बिटर भी, बी से ही बेस भी, ऐसे आप याद इसको रख सकते हैं, ठीक है। और एसिड्स का तो फिर आपको खुद ही पता चल जाएगा। अब बेसिस का बिटर है तो उसका सोर, ठीक है। इससे क्या होता है, रेड लिटमस पेपर जो है वो ब्लू होता है। अब इसमें क्या होता था, ब्लू लिटमस पेपर जो है वो रेड हो जाता था, और यहाँ पर जो है रेड लिटमस पेपर क्या हो जाता है, रेड लिटमस पेपर ब्लू में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट बेसिस जो हैं वो हैं sodium hydroxide, potassium hydroxide, sodium carbonate etcetera, ठीक है। अभी आपके सामने जो क्वेश्चंस हैं इनके आंसर्स आपको देने होंगे। क्वेश्चन नंबर वन है, what type of acids does ants produce. Ants जब बाइट करती हैं या ऐसे भी वो कौन सा जो है एसिड प्रोड्यूस करती हैं एंट्स। क्वेश्चन नंबर टू है, हु डिस्कवर्ड न्यूट्रॉन, न्यूट्रॉन किसने डिस्कवर किया था। क्वेश्चन नंबर थ्री है, elements having the same number of neutrons are called what.
चौथा है हु डिस्कवर्ड इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन किसने डिस्कवर किया था, ठीक है। तो यही है, यही था आज का लेक्चर। नेक्स्ट लेक्चर में जो है हम उसमें थोड़ा सा कार्बन्स के बारे में पढ़ेंगे और उनके कंपाउंड्स के बारे में और कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स पढ़ेंगे। उसके बाद हम एमसीक्यूज़ करेंगे। So thank you so much for watching this video. अगर आपको वीडियो पसंद आया तो आप प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिए। तो thank you so much and all the best for your preparation. See you in the next video.